हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है Exam Master चैनल में। और बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन यानी BPSC की तरफ से TRE 3.0 रिक्वायरमेंट 2024, इसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है 22 2024, ये शॉर्ट डिटेल नोटिफिकेशन है। सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पर दे दी गई है। एप्लीकेशन जो शुरू हो रहा है, ध्यान दीजिएगा, ये 10/2/2024 यानी 10 फरवरी से आप ये फॉर्म भर सकते हैं और लास्ट डेट है 23 फरवरी 2024, यानी इसके पहले आप अपना फॉर्म भर लें। अटेम्प्ट की अगर बात करें तो ये आपका तीसरा और फाइनल अटेम्प्ट हो सकता है। अगर आप पहले दो बार BPSC में बैठ चुके हैं तो ये आपका फाइनल अटेम्प्ट है, ठीक है। एग्ज़ाम फीस लास्ट डेट 23 तारीख है और लेट फीस 25 फरवरी तक है और एग्ज़ाम डेट 7 से 17 मार्च के बीच में है। ये तो इम्पोर्टेंट डेट्स हो गई। इसके बाद जो एप्लीकेशन फ़ीस है, जनरल, ओबीसी और अदर स्टेट के लिए साढ़े सात सौ रुपये है। एस सी, एस टी और फिजिकल हैंडीकैप दो सौ रुपये में फॉर्म भर सकते हैं। फीमेल कैंडिडेट का दो सौ रुपये का फॉर्म है और बिहार डोमिसाइल जिनका है, है ना। और pay exam fee through online offline fees mode only. ध्यान दीजिएगा, ये है BPSC स्कूल टीचर रिक्वायरमेंट, जिसमें एज लिमिट क्या रखी गई है, ये 1 अगस्त 2023 से काउंट होगा, ठीक है, यानी आपका 1 अगस्त 2023 से, ठीक है। मिनिमम एज है 18 साल प्राइमरी टीचर के लिए, मिनिमम एज है टीजीटी पीजीटी के लिए 21 साल और मैक्सिमम है 37 ईयर फॉर मेल एंड 40 ईयर फॉर फीमेल। नोटिफिकेशन में एज रिलैक्सेशन है प्राइमरी, टीजीटी, पीजीटी और टीचर रिक्वायरमेंट के लिए, तो उम्र के लिए टेंशन ना लें, इसको डिटेल नोटिफिकेशन में पढ़ सकते हैं। यहाँ पर देखिए प्राइमरी की वैकेंसी को भी अपडेट कर दिया गया है। कल तक आपने देखा होगा कि बहुत सारे वीडियो आ रहे थे कि प्राइमरी का कोई पोस्ट नहीं है BPSC 3.0 में, है ना। लेकिन अब देखिए यहाँ पर प्राइमरी के भी टीचर क्लास का दे दिया है और टोटल पोस्ट सून, ये सून को मैं आपको डेट बता दूं, 10 फेब को आपको पता चल जाएगा कि प्राइमरी में कितना पोस्ट है। सीनियर सेकेंडरी 50% आपका होना चाहिए, यानी इंटर में, एंड 2 साल का diploma in elementary education. Senior secondary with 45%, 2 साल का diploma in elementary education as per NCTE का जो नॉर्म्स है 2002 के बाद से। तो कुल मिलाकर के जो एलिजिबिलिटी अब तक थी वो यही है। सी टेट या बिहार का टेट आपका पेपर 1 पास होना चाहिए। अपीयरिंग के लिए इसने नहीं कहा है, लेकिन 20 फरवरी तक रिजल्ट आ जाएगा सीटेट का, तो सब लोग डाल सकते हैं। ये देखिए मिडिल स्कूल टीचर यानी सिक्स टू एट, इसका भी सीट आपको बहुत जल्दी पता चलेगा कि कितना सीट है। इसमें bachelor degree with two year diploma in elementary education, इसमें कोई सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं लेगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें सिक्स टू एट भर्ती की तो कोई सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन नहीं लेगा, बस ग्रेजुएशन में चाहे दो साल तक चाहे एक साल तक आपका सब्जेक्ट रहा हो, आप सिक्स टू एट का फॉर्म भर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। इसके बाद कक्षा नौ से दस की सीटें और ग्यारह से बारह की सीटें भी जल्द आपको बता दी जाएंगी कि कैसे क्या है। और देखिए एक स्पेशल भर्ती है यहाँ पर, देखिए टीजीटी टीचर क्लास नौ दस का स्पेशल भर्ती होगा, यानी जो दिव्यांग बच्चे हैं उनके लिए कुछ स्पेशल टीचर रखे जाएंगे। इसके बाद देखिए before filling BPSC TRE 3.0 form क्या इंफॉर्मेशन है। Bihar state CTET appearing candidate are not eligible to fill form. देखिए स्टेट और सीटेट अपीयरिंग कैंडिडेट, लेकिन सीटेट का तो रिजल्ट आ जाएगा। While applying BSEB unique ID has to be written in place of Bihar state 2023 result card number. Central teacher eligibility test CTET candidate will fill the serial number, है ना, जो मार्कशीट में सीरियल नंबर है वो डालना है। इसके बाद देखिए कुल मिलाकर के जो मुख्य मुख्य बातें हैं वो आपको पता हो गई हैं सारी चीज़ें। इसका जो डिटेल्ड ऑफिशियल वेबसाइट है ये भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मेन बात ये थी कि प्राइमरी के जो पद थे वो कल तक नहीं थे, लेकिन आज इसको भी देखिए अपडेट कर दिया गया है, यानी प्राइमरी के पदों पर भी भर्ती आ रही है, ठीक है। अब किस लेवल पर कितने पद हैं ये आपको पता चल जाएगा 10 फरवरी को, पूरा कंप्लीट इंफॉर्मेशन आ जाएगा। और ये जो यहाँ पर एस्टेट और सीटेट अपीयरिंग वाली लाइन है इसके बारे में भी डिटेल में पता चल जाएगा कि क्या अपीयरिंग लेगा या अपीयरिंग नहीं लेगा, 10 फरवरी को पता चल जाएगा। तो ये वीडियो था इसलिए कि आप लोग BPSC प्राइमरी का जान लो। हाँ, इसके अलावा अगर आप BPSC के नोट्स चाहते हैं, हैंड रिटन नोट्स चाहते हैं, तो यस आप लोग हमारे इस व्हाट्सअप नंबर से जुड़ जाइए जो आपको हम स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। व्हाट्सअप नंबर है हमारा, ये नंबर लिख लीजिए आप सभी लोग, nine four five two two six seven four nine two. इसमें आपको कक्षा एक से पाँच का हैंड रिटन नोट्स, कक्षा छः से आठ का हैंड रिटन नोट्स, कक्षा नौ से दस का हैंड रिटन नोट्स और ग्यारह से बारह का, जो भी आप फॉर्म डालने जा रहे हैं आपका आखिरी अटेम्प्ट हो सकता है। इस नंबर पर व्हाट्सएप पर संपर्क कर लें या फिर आप हमें कॉल कर लें। डिटेल और डेमो नोट्स का आपको भेज दिया जाएगा। एक बार डेमो देख लीजिए, क्योंकि एक माह में एग्ज़ाम है, केवल एक मंथ का समय है। सात तारीख से पेपर शुरू हो जाएगा और आज आठ फरवरी है, यानी आपके पास अट्ठाईस उनतीस दिन का समय है। कोई भी बैच वाला आदमी बैच कंप्लीट नहीं कर पाएगा। हैंड रिटन नोट्स घर मंगा करके सेल्फ स्टडी करके कुछ अच्छे नंबर आप ला सकते हैं और बेहतरीन सिलेक्शन प्राप्त कर सकते हैं। तो मेरी तरफ से आप सबको all the best, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया।